क्या आप भी परेशान हैं अपने फ़ोन के घटते हुए storage से, यानी कि बढ़ते हुए मेमोरी से? और अगर मैं कहूँ आपको कि अगले पाँच मिनट के अंदर अंदर मैं आपके फ़ोन में से 40 से 50 जीबी का storage फ्री करने वाला हूँ, तो क्या आप इस चीज़ को मानेंगे? नहीं। This seems to be pretty impossible and unachievable. लेकिन जब आप इस वीडियो को स्क्रॉल करते करते यहाँ तक पहुँच गए तो आपसे रिक्वेस्ट है कि पाँच मिनट इस वीडियो पे स्पेंड कर दें। It will be worth. आपने ये ट्रिक कहीं नहीं देखी होगी और किसी ने नहीं बताई होगी आपको, इसीलिए आप इस वीडियो पे यहाँ पे पहुँच चुके हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं तनय सिंह चौहान और आप मुझे देख रहे हैं टेकी तनय के इस यूट्यूब चैनल पे। तो आपको सबसे पहले मैं बता दूं कि ये एक हंड्रेड परसेंट वर्किंग ट्रिक है। इसमें किसी भी तरीके के कुछ भी माइंड प्ले या ऐसी कोई भी टेक्निक नहीं है जो कि क्लिक बेट के लिए मैंने यूज़ ली है। ये हंड्रेड परसेंट एप्लीकेबल ट्रिक है आपके फ़ोन में। आप इसको अभी अप्लाई करें, साथ के साथ में आप इसको अप्लाई करते रहें और मेरी गारंटी है कि आपके पाँच मिनट के अंदर अंदर ये सारा जो स्पेस है आपका android में जो स्पेस है, पर्टिकुलरली मैं बात करना चाहता हूँ, तो ये आप 40 से 50 जीबी अभी अभी फ्री कर देंगे। टॉप यहाँ पे आपको डेटा जो फ्री हुआ है उसका काउंटर चलता रहेगा। लाइव मैं आपको स्क्रीन पे ले जाके दिखाने वाला हूँ। तो ये चलते हैं हम अपनी स्क्रीन पे और सबसे पहले हम देख पा रहे हैं कि यहाँ पे आपको सेटिंग्स में जाना है, उसके बाद में आपको अबाउट फ़ोन में जाना है और वहाँ पे आप देख सकते हैं कि मेरा 106 जीबी storage यूज्ड है, यानी कि फ्री स्पेस है मेरा 22 जीबी। मेरा 128 जीबी वाला मॉडल है Redmi Note 10 Pro। तो अब इसमें यहाँ पे आपको बता रहा है काफ़ी जगह घेरी है अदर्स फाइल्स ने, जो अदर्स के अंदर आती है उन फाइल्स ने लगभग 73.39 जीबी ऑक्यूपाई कर रखा है। तो यही अदर्स कैटेगरी में आपको एक्सप्लोर करवाना चाहता हूँ आज। इसमें आप जाएंगे, क्लीन नाउ करने के बटन पे जाएंगे और आपको बिग फाइल्स दिखाई देने वाली है वहाँ पे। तो उन बिग फाइल्स पे आपको क्लिक करना है और वहाँ से आपको जो भी ये ट्रैश वाली फाइल्स है, जो चार चार जी बी, तीन तीन जी बी जितनी है, इन सबको सेलेक्ट करना है। जो फाइल्स ओपनेबल फॉर्मेट में नहीं है उन सबको आप सेलेक्ट करें। यहाँ पे कुछ कुछ ऐसी फाइल्स भी है जो ओपन होती है, वीडियो फाइल्स है, डॉट एम ओ वी वाले एक्सटेंशन की फाइल्स है, वो वीडियो फाइल्स हो सकती है जो आपने कभी डाउनलोड करी हो या रिकॉर्ड ना करी हो, उनको आपके कैमरा फीड में नहीं आ रही है। लेकिन जैसे टेलीग्राम जैसी ऐप्स में मैंने ये यहाँ पे डाउनलोड कर रखी है कुछ वीडियोस, उनको मैं अभी एक्सक्लूड कर रहा हूँ, उनको इंक्लूड नहीं कर रहा हूँ, सिर्फ वो चीज़ें डिलीट कर रहा हूँ। मैं स्क्रीन को फास्ट नहीं चला रहा हूँ और ना ही मैं स्क्रीन को कट कर रहा हूँ, इसीलिए ताकि आपको ये ना लगे कि मैंने कुछ ना कुछ गड़बड़ की है। मैंने ऐसा कुछ भी नहीं किया है। मैं सारी चीज़ें आपको, वैसे आपको storage दिख रहा है तो अभी कैलकुलेट होके आने वाला है यहाँ पे storage. अभी ये sixty three point one seven G B already हो चुका है। अब थोड़ी थोड़ी छोटी मोटी चीज़ें हैं जिनको मैं रहने दूंगा और यहाँ पे टोटल storage जो मुझे कैलकुलेट होके दिखा रहा है वो sixty three point टू वन जी बी क्लियर होने का दिखा रहा है। यहाँ पे मैंने आप देख सकते हैं सारी फाइल्स कवर कर ली है, सिर्फ वीडियो फॉर्मेट वाली फाइल्स छोड़ी है और यहाँ पे मैं इनको परमानेंटली डिलीट करने वाला हूँ। तो आप ये काउंटर यहाँ पे पहला काउंटर यहाँ पे देख सकते हैं कि सिक्सटी थ्री जी बी फ्री हो चुका है, जो कि बहुत ज़्यादा है। सिक्सटी मैंने आपको फोर्टी टू फिफ्टी जी बी का बोला था, ये मेरे फ़ोन में सिक्सटी थ्री जी बी क्लियर कर चुका है। उसके बाद में मैं उनकी लोकेशन पे जाता हूँ, जो वीडियो फाइल्स हैं उनकी लोकेशन ओपन करता हूँ और वहाँ पे सारी फाइल्स मैं देख लेता हूँ। तो ये सारी फाइल्स लगभग वेब पेज वाले उसकी फॉर्मेट की है, डब्ल्यू ई पी वाली। तो वहाँ पे वेब पी, वेब पी वाले फॉर्मेट की फाइल्स है। ये मुझे कुछ नहीं चाहिए, कुछ कुछ एम पी फोर फाइल्स भी है, कुछ कुछ जी आई एफ्स है जो अनवांटेडली आपने जैसे ही टेलीग्राम इंस्टॉल कर रखा है तो वो अपने आप आपके बाय डिफ़ॉल्ट आपके फ़ोन में इंस्टॉल हो जाती है, वहाँ पे रह जाती है, स्टोरेज खा जाती है। तो मैंने इनको सबको सिलेक्ट करके I have deleted them all. तो यहाँ पे मेरा कुछ और स्पेस भी फ्री हुआ है, आप इसको काउंटर में देख सकते हैं। बिग फाइल्स जो 2.07 जी बी के लगभग फाइल्स थी वो यहाँ पे मैं क्लियर कर चुका हूँ। तो अब डेटा काउंटर आप देख सकते हैं कितना फ्री हो चुका है और ये सारी फाइल्स हम यहाँ से भी क्लियर कर देते हैं। मैं पूरा, मैं चाहता हूँ कि ये पूरी तरीके से क्लीन हो जाए। अब यहाँ पे बिग फाइल्स के नाम पे सिर्फ थर्टी एम बी की फाइल्स बची है। अब यहाँ पे आप अपनी ऐप्स में भी सेंधमारी कर सकते हैं, जहाँ आपने यूज़, अपने यूसेज के हिसाब से आपने कभी कोई इंस्टॉल कर ली हो ऐप, कोई काफ़ी बड़ी ऐप हो, लेकिन आप चाहते हैं कि वो अब आपको नहीं ज़रूरत है उस चीज़ की, आपको अब ज़रूरत नहीं है, तो आप उसको बिल्कुल अनइंस्टॉल कर सकते हैं, यहाँ से फ्री अप कर सकते हैं। तो अब आप देख सकते हैं यहाँ पे मैं कैश को क्लीन करने के लिए, यानी कि अपने जो अनवांटेड फाइल्स जो आप मोबाइल को रियल टाइम यूज़ करते टाइम आपके फ़ोन में आ जाती है, ऑब्सोल्यूट फाइल्स जो कि काम नहीं आने वाली है, उनको क्लियर करने वाला हूँ। वो लगभग एक जी बी से ऊपर की फाइल्स हैं। उसके बाद में आप व्हाट्सएप क्लीनर, फेसबुक क्लीनर, जो भी चीज़ें आप मैनुअली आप डिलीट करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको ये ट्यूटोरियल नहीं है, लेकिन ये फाइल्स बिग फाइल्स के लिए ट्यूटोरियल था। और अभी मैं लास्ट में आपको बता देता हूँ कि कितना स्टोरेज मैंने फ्री अप कर लिया है। तो यहाँ पे टोटल स्पेस जो अब मेरे पास अवेलेबल है वो है एटी सेवन जी बी, यानी कि ट्वेंटी टू जी बी से एटी सेवन जी बी हो चुका है। ऑक्यूपाइड स्पेस था वन हंड्रेड एंड सिक्स जी बी, जो कि अब फोर्टी पॉइंट नाइन जी बी हो चुका है, जो कि स्ट्रेट अवे 65 जी बी का स्टोरेज मैंने अभी अभी पाँच मिनट के वीडियो के अंदर इसको डिलीट किया है। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई है, अगर आप इस वीडियो को एंड तक देख रहे हैं और अगर ये ट्रिक आपको नहीं पता थी, सिर्फ मैंने बताई है, तो आप इस वीडियो को लाइक करे बिना बिल्कुल ना जाएं दोस्तों। इससे हमारे चैनल को बूस्ट मिलता है, हम नई नई ट्रिक्स, ऐसी ही और ट्रिक्स लाने के लिए मोटिवेटेड रहते हैं। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में with a better topic and तब तक के लिए मस्त रहिए, खुश रहिए, आबाद रहिए, दिल्ली रहिए या अहमदाबाद रहिए, बस खुश रहिए। I will see you in the next video. तब तक के लिए take care, bye bye, and this is Tanay Raj Singh Chauhan signing off.